Myanmar अगर आप घूमने का प्लान बना रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, इसमें आपको काफ़ी जगहों के नाम बताए जाएंगे और उनके बारे में जानकारी भी दी जाएगी। बस, ट्रेन, फ्लाइट, इन सभी के द्वारा आप कैसे आ सकते हैं और भारत में कहां कहां से आपको फ्लाइट मिलने वाली है और यहाँ के लिए आपको e-visa किस तरह से बनेगा और कितने रुपए का e-visa होता है, तो ये सब बातें लास्ट में करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ आपको यहाँ कहाँ कहाँ घूमना चाहिए। आप यहाँ बागान आ जाइए। बागान बहुत ही खूबसूरत शहर है। दो हज़ार से अधिक बुद्ध स्मारक आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। छब्बीस वर्ग मील में यह फैला हुआ है। यहाँ आके आपको हॉट एयर बैलून भी दिख जाएंगे, चाहे तो आप उन्हें एक्सप्लोर कर सकते हैं। उनके आपको यहाँ पे चार्ज देने होंगे। जिस समय आप इसमें सफ़र करना शुरू करते हैं, हॉट एयर बैलून धीरे धीरे ऊपर जाना शुरू होता है और नीचे के पूरा नज़ारा आपको दिखना शुरू हो जाता है। जितना ऊपर एयर बैलून जाएगा उतना ही नीचे के आप दृश्य देख पाएंगे। बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत दृश्य आपको यहाँ देखने को मिलते हैं और एक अलग ही अनुभव आपको यहाँ मिलता है, जिससे आपके हृदय में बहुत ही खुशी होती है। और ये बैलून भी बहुत बड़े होते हैं, एक साथ चार से पाँच लोग इसमें जा सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे स्पॉट की, इनले लेक। इस लेक पे आप आ जाइए, बहुत ही खूबसूरत यहाँ की झील है। यह झील आपको ताउंगगी Myanmar में मिलती है। इसमें आके आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं। बहुत ही सुंदर नज़ारे आपको इस झील के अंदर भी दिख जाएंगे, तो यहाँ आप सियान में आके इसका आनंद ले पाएंगे। बात करते हैं तीसरे स्पॉट की, नगवे सोंग। अगर आपको समुद्र के किनारे घूमना पसंद है, बैठ के कुछ समय चिल करना पसंद है, या आप समुद्र की लहरों का आनंद लेना चाहते हैं, एक शांत बीच आपको पसंद है, तो आपके लिए बहुत ही पसंदीदा जगह होगी। आप यहाँ आइए और आके इस बीच का मजा लीजिए। सबसे अच्छा समय यहाँ दिसंबर से लेके अप्रैल का होता है, क्योंकि जिस समय अप्रैल का महीना आता है यहाँ पे वाटर फेस्टिवल शुरू हो जाता है, जिसे मनाने लोग दूर दूर से आते हैं। तो ऐसे फेस्टिवल को आप भी एंजॉय कीजिए और काफ़ी मज़ा आपको आएगा। बात करते हैं स्पॉट नंबर चार की, मोन राज्य में क्यू विक्टियो पकोड़ा, या आप इसे गोल्डन रॉक भी कह सकते हैं। इसके ऊपर सोने की परतें चढ़ी हुई हैं। पत्थर के ऊपर पत्थर इस तरह से चमत्कार के रूप में ही आपको देखने को मिलेगा और यह एक के ऊपर एक इसी तरह के से सदियों से खड़ा हुआ है। जब आप Myanmar टूर पे गए हुए हैं तो आप यहाँ भी जरूर जाइए और इस अद्भुत चमत्कार को भी यहाँ देखिए। महामुनि बुद्ध मंदिर, इस टेम्पल में तेरह फुट ऊंची मूर्ति आपको बुद्ध भगवान की दिखाई देगी। यह भी सोने से ढकी हुई है। इस टेम्पल में एक म्यूजियम भी आपको देखने को मिल जाए। अब बात करते हैं नंबर छह की, मांडले Myanmar में सबसे खास जगह है। उन कस्बों में से एक है जो अपनी संस्कृति और विरासत के लिए दुनिया भर में फेमस है। यह एक शांति प्रिय शहर तो है ही, श्रेयन दाव मठ के कार्यों पर भी प्रकाश डालता है। यह Myanmar का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। यह रॉयल पैलेस के रूप में जाना जाता है। अब बात करते हैं नंबर सात की, मांडले पैलेस। यह Myanmar में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगह तो है ही, साथ ही में यह काफी साफ सफाई भी है। यह पैलेस काफी सुंदर बना हुआ है। इसकी छत से पूरे शहर को आराम से देखा जा सकता है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत मिलता है। को देखने का टाइम होता है साढ़े सात बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक। इसके टिकट प्राइस की बात करें तो दो सौ बहत्तर रुपये का इसमें आपको टिकट लेना होगा। अब बात करते हैं नंबर आठ की, बागान पुस्तकालय म्यूजियम। Myanmar में खुदाई से जो भी चीजें मिली थी इस म्यूजियम में आपको देखने को मिल जाएगी। इसका जो समय होता है सुबह नौ बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक का होता है और सोमवार के समय ये बंद होता है। इसके टिकट प्राइस की बात करें तो एक सौ बानवे रुपए का यह टिकट होता है। अब बात करते हैं स्पॉट नंबर नौ की, बोधि टटांग। यहाँ आपको जरूर जाना चाहिए क्योंकि आपको यहाँ जाके ऐसे नज़ारे कहीं और देखने को नहीं मिलेंगे जो आप यहाँ देख पाएंगे। इस टेम्पल के अंदर आपको वर्ल्ड की दूसरी सबसे बड़ी बुद्ध मूर्ति देखने को मिल जाएगी। मूर्ति के अंदर इकतीस मंजिल बनाई गई है जिन्हें आप सीढ़ी द्वारा चढ़ सकते हैं। इसकी ऊंचाई की बात करें तो दो सौ चौबीस फीट ऊंची इसको बनाया गया है और तीन सौ बारह फीट की मूर्ति यहाँ पे लेटी हुई है। दो मूर्ति आपको यहाँ देखने को बहुत ही बड़ी बड़ी मिल जाएंगी। इसके एड्रेस की बात करें तो आपको मोनिवा Myanmar में आपको आना होगा, जो कि इसे देखने का जो टाइम होता है सुबह छह बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक का होता है और इसमें जो टिकट प्राइस होता है मात्र एक सौ सोलह रुपए ही होता है। और बात करें नंबर टेन की तो सदर गुफा आप आ जाइए। इसके लिए आपको आना होगा कानिया हापा एंड Myanmar में। इस गुफा के अंदर आपको बहुत ही सैकड़ों मूर्ति, चारों ओर इसके अंदर आपको मूर्ति ही मूर्ति दिख जाएगी और एक शांत माहौल आपको इसके अंदर मिलेगा। और नंबर ग्यारह की बात करें तो यहाँ आपको बागान गार्डन आना चाहिए, जहाँ जाकर आप एक महल देख सकते हैं जो कि गोल्डन कलर का बना हुआ है। एक बहुत ही सुंदर महल आपको देखने को मिलेगा। इस, इसे देखने का जो टाइमिंग होती है सुबह चार बजे से लेकर शाम छह बजे तक होती है और इसका जो टिकट होता है एक सौ बानवे रुपए का होता है। नगरपाली बीच है, यह बीच काफी शांत है। इस बीच को एक्सप्लोर करने के लिए आपको youngen से चार सौ किलोमीटर दूर आना होगा, तब आप इस पे एंजॉय कर पाएंगे। और बात करें नंबर थर्टीन की, कलवा। इस जगह आपको आना चाहिए। यह एक हिल स्टेशन है जहां आपको ताजा हवा और मनोरम दृश्य देखने को मिलेंगे। इन्हीं दृश्यों के कारण यह काफी फेमस है। यह जगह आपको शान में मिलेगी। और आज की इस वीडियो की लास्ट जगह के बारे में बात करते हैं, स्नेक शिवालय। बुद्ध मूर्ति के चारों ओर अजगर लेटे हुए मिल जाएंगे जो कि किसी को भी कभी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। यह जगह आपको मांडेल में मिलेगी और इसी नज़ारे को देखने के लिए दूर दूर से पर्यटन आते हैं। आप भी एक बार यहाँ जरूर आइए और यहाँ के दृश्य को जरूर देखिए। काफी खूबसूरत इस मंदिर को भी बनाया गया है। अब बात कर लेते हैं आप किस तरह यहाँ आ सकते हैं। अगर आप ट्रेन द्वारा आना चाहते हैं दीमापुर आ सकते हैं जो कि नागालैंड में है। दीफू रेलवे स्टेशन आ सकते हैं जो कि असम में है। लुमडिंग रेलवे स्टेशन भी असम में है। यहाँ तक आप किसी भी राज्य से आ सकते हैं, ट्रेन आपको मिल जाएगी।
बात करें फ्लाइट की तो फ्लाइट आपको काफ़ी शहरों से मिल जाएगी। फ्लाइट आपको नई दिल्ली से मिल जाएगी, कोलकाता, बेंगलोर, चेन्नई, मुंबई, हैदराबाद, अहमदाबाद, पुणे, कोयम्बटूर आदि इन सभी जगहों से आपको आसानी से फ्लाइटें सीधा Myanmar के लिए मिल जाएगी। Myanmar को बर्मा भी कहते हैं। और आप और अच्छे से इसे जानना चाहते हैं, जैसे कि परमिट कैसे बनेगा, कितने रुपए का परमिट होता है, तो वह मेरी एक वीडियो आप देख लीजिए, उसे मैं आई बटन में लगा दूंगा या वीडियो के लास्ट में लगा दूंगा, उसमें कुछ जानकारी आपको मिल जाएगी। जो जगह रह गई थी वह आप यहाँ देख सकते हैं। तो चलिए साथियों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय। जाते जाते साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जाना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।